गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल Pharmacy Point में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं board of technical education Uttar Pradesh diploma pharmacy final year exam 2021 के बारे में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं top multiple choice question of hospital and clinical pharmacy. जी हाँ दोस्तों, ये आपका डिप्लोमा फार्मेसी फाइनल ईयर का एक सब्जेक्ट है हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी। और दोस्तों इसका सिलेबस बहुत ही छोटा है। दोस्तों इसमें आपके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं और इसका सिलेबस बहुत ही छोटा है और ये एक बहुत ही इजी सब्जेक्ट है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले छोटी सी गुजारिश है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें जिससे आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। दोस्तों आपको इस चैनल पर डेली एक सब्जेक्ट की आपको वीडियो मिलेगी जिससे आप अपनी तैयारी अच्छे ढंग से कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम दूसरे पेज पर चलते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी और चलिए हम अगले पेज पर देखते हैं। तो दोस्तों हम अगले पेज पर आ चुके हैं और दोस्तों जो पहला सवाल पूछा है द हॉस्पिटल प्रोवाइड, यानी कि यानी कि जो आपका हॉस्पिटल होता है उससे हमें कौन-कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, आप इसको दूसरे रूप में इस तरह कह सकते हैं। तो इसमें दोस्तों पहला ऑप्शन दिया हुआ है diagnosis and treatment of disease, patient care, education and training and all of the above. तो चलिए दोस्तों हम इस पेन को सेट कर लेते हैं। तो हमने पेन को सेट कर लिया है और इस आज हम रेड कलर ले लेते हैं। तो दोस्तों जो इसका आंसर है वो है डी वाला ऑप्शन हमारा सही है, ऑल ऑफ द अबव। जो आपका हॉस्पिटल होता है वो आपको डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट प्रोवाइड कराता है, इसके अलावा पेशेंट केयर प्रोवाइड कराता है, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग भी हॉस्पिटल में होती है। इसका मतलब डी वाला जो ऑप्शन हमारा है ये सही है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं। तो हम नेक्स्ट पेज पर आ चुके हैं और क्वेश्चन नंबर दो पूछा the full form of PTC is. तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है pharmacy and therapeutic committee, polio therapeutic committee, pharmacy therapeutic committee और दोस्तों नॉन ऑफ द अबव। तो इसमें दोस्तों जो ऑप्शन आपका सही है वो आपका सही है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फार्मेसी एंड थेराप्यूटिक कमेटी। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो आपका एक ही ऑप्शन दो बार लिखा गया है, चलिए कोई बात नहीं, आपको सही आंसर पता होना चाहिए कि फुल फॉर्म ऑफ पीटीसी का मतलब होता है फार्मेसी एंड थेराप्यूटिक कमेटी। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। सवाल नंबर तीन है ऑब्जेक्टिव ऑफ पीटीसी। जी हाँ दोस्तों, ये सवाल भी आपका फार्मेसी एंड थेराप्यूटिक कमेटी से है कि पीटीसी का फंक्शन या फिर रोल क्या होता है, इसमें ये पूछा है। तो दोस्तों इसमें पहला ऑप्शन दिया है वो दिया है advisory, educational, both advisory and educational. तो जी हाँ दोस्तों, जो आपका पीटीसी होता है उसका रोल होता है एडवाइजरी और एजुकेशनल, और तो इसका मतलब यह है कि हमारा सी वाला जो ऑप्शन है ये सही है, बोथ एडवाइजरी एंड एजुकेशनल जो है ये फार्मेसी एंड थेराप्यूटिक कमेटी यानी पीटीसी का ऑब्जेक्टिव होता है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, which of the following are function of PTC. तो जी हाँ दोस्तों, इसमें पीटीसी का फंक्शन पूछा है। तो पहला दिया है advisory role in all matter relating to rational and safe use of drug. जी हाँ दोस्तों ये होता है। बी भी दोस्तों, बी वाला ऑप्शन भी हमारा सही है, develop a formulary of drug. C वाला भी ऑप्शन दोस्तों हमारा सही है, participate in quality assurance activities. इसका मतलब डी वाला जो ऑप्शन हमारा है ये वाला ऑप्शन जो है हमारा ये सही है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the first meeting of World Health Organization W H O on the selection of essential drug was held in. जी हाँ दोस्तों, जो आपका एसेंशियल ड्रग लिस्ट है उसके ऊपर पहली मीटिंग कब हुई थी? तो वो उन्नीस सौ सत वो उन्नीस सौ सतहत्तर में हुई थी। ये वाला जो आपका ऑप्शन है ये सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the full form of E M L. तो दोस्तों आप यहाँ पर चार ऑप्शन देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें कौन सा सही है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ई एम एल का मतलब होता है इमरजेंसी मेडिसिन लिस्ट। दोस्तों ये आपका गलत है, बहुत सारे बच्चे जानते होंगे इमरजेंसी, इमरजेंसी मेडिकल लिस्ट। नहीं दोस्तों, इसका जो सही आंसर है वो है एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट। आप लोग कंफ्यूज ना हो, तो इसका बी वाला जो ऑप्शन सही है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो अगला सवाल है the full form of D I S. जी हाँ दोस्तों, ये आपका ड्रग इंफॉर्मेशन सर्विस, इसका फुल फॉर्म होता है। तो आप ए वाले पे क्लिक कर लेंगे या फिर ए वाले को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके अलावा दोस्तों इसमें अदर जो ऑप्शन दिए हुए हैं drug implementation service, drug including service, ये, ये सब दोस्तों गलत है। तो आपका ए वाला जो ऑप्शन है ये आपका सही है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, the D I B stands for, यानी कि डी आई बी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसमें क्या क्या ऑप्शन दिया हुआ है ये हम देख लेते हैं। तो पहला दिया हुआ है drug including bulletin, drug information bulletin, drug implementation bulletin, all of the above. तो दोस्तों इसका आंसर जो सही है वो है ड्रग इंफॉर्मेशन बुलेटिन। तो दोस्तों आप लोग पेन और कॉपी लेकर बैठे और इन सभी क्वेश्चन को नोट डाउन करते रहें और साथ में अपना थ्योरी की जो बुक है उसको भी पढ़ें, क्योंकि अगर आपको थ्योरी का जब आएगा तभी आप ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, the source of information classified into dot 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 type. जी हाँ दोस्तों, जो आपका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है उसको कितने टाइप में डिवाइड किया गया है? तो दोस्तों उसको थ्री टाइप में डिवाइड किया गया है। तो आपका सी वाला ऑप्शन सही है। पहला आपका होता है प्राइमरी सोर्स, इसके अलावा दूसरों इसके अलावा दोस्तों दूसरा जो आपका सोर्स होता है वो सेकेंडरी सोर्स होता है और इसके अलावा टर्सरी सोर्स होता है। तो जो आपका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है उसको तीन भागों में विभाजित किया गया है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है the medicine are dispensed dispensed to patient by. जी हाँ दोस्तों, ये आपका ये आपका डिस्पेंसिंग वाले चैप्टर से है। तो इसमें पहला दिया है individual in patient prescription order system, complete floor system, unit dose drug distribution system और ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों इसमें आपका डी वाला जो ऑप्शन है ये सही है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह है, the patient visiting the OPD may be categorize into. जी हाँ दोस्तों, इसमें आपका पेशेंट का क्लासिफिकेशन पूछा है। तो इसमें जनरल पेशेंट लिखा है, इमरजेंसी पेशेंट लिखा है और आपका रेफर्ड पेशेंट लिखा है और all of the above option दिया है। तो दोस्तों इसमें आपका डी वाला जो ऑप्शन है ये सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो अगला सवाल है the full form of OPD, यानी कि ओपीडी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों आपको पता होगा ओपीडी का मतलब होता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट। तो इसका मतलब बी वाला जो आप बी वाला जो हमारा ऑप्शन है ये वाला सही है। बाकी जो इसमें बाकी जो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं out patient district, out patient drive, दोस्तों ये सब गलत ऑप्शन है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल भी पीटीसी से पूछा गया है, in PTC the minimum number of physician must be. जी हाँ दोस्तों, जो आपकी फार्मेसी एंड थेराप्यूटिक कमेटी है उसमें कितने उसमें कितने न्यूनतम फिजिशियन होने चाहिए। तो दोस्तों उसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर है तीन फिजिशियन होने चाहिए। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, who is the secretary of pharmacy and therapeutic committee, यानी कि पीटीसी का सेक्रेटरी कौन होता है। तो दोस्तों पीटीसी का जो सेक्रेटरी होता है वो फार्मासिस्ट होता है, यानी कि हमारा बी वाला जो ऑप्शन है ये वाला ऑप्शन हमारा सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारा अगला सवाल है sinking time for absorbent cotton. जी हाँ दोस्तों, जो आपका जो आपका एब्जॉर्बेंट कॉटन होता है उसका सिंकिंग टाइम कितना होना चाहिए, इसमें ये पूछा है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है लेस देन टेन सेकेंड। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह है, important function of a clinical pharmacist are. जी हाँ दोस्तों, इसमें फंक्शन ऑफ क्लिनिकल फार्मासिस्ट से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें लिखा हुआ है taking of medication history of the patient. जी हाँ दोस्तों, जो पेशेंट ट्रीटमेंट करवाने आते हैं उनका मेडिकेशन हिस्ट्री देखना कि उस पेशेंट ने पास्ट में कौन कौन सी दवाएँ ली हैं। इसके अलावा दोस्तों बी का ऑप्शन दिया है पेशेंट केयर, ड्रग इन्फॉर्मेशन और ऑल ऑफ द अबव. दोस्तों यहाँ पे जो आपका ऑप्शन सही है वो आपका डी वाला ऑप्शन सही है। और दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, ये आपका टी एच ई लिखा है, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो अगला सवाल हमारा है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। तो इसमें पूछा है कि one teaspoonful is equal to, जी हाँ दोस्तों one teaspoonful is equal to कितना होता है, इसमें ये पूछा है। तो ये आपका बीस एम एल होता है, पाँच एम एल होता है, दस एम एल होता है, पंद्रह एम एल होता है। तो one teaspoonful equal five M L होता है। दोस्तों आप इस बात को याद रखेंगे कि one teaspoonful Teaspoonful equal five M L, ये इसका आंसर है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो अगला सवाल है meaning of PC in prescription. जी हाँ दोस्तों, जो भी प्रिस्क्रिप्शन लिखा जाता है उसमें पीसी का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों पीसी का फुल फॉर्म होता है पोस्ट सिबोस। पोस्ट सिबोस का मतलब क्या होता है? आफ्टर ईटिंग। दोस्तों इसमें हमारा ए वाला जो ऑप्शन है ये सही है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बीस हमारा है द एटियोलॉजी ऑफ ट्यूबरकुलोसिस, यानी कि ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी बीमारी किसकी वजह से होती है? तो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है circular bacteria, rod shape bacteria, comma shape bacteria और नॉन ऑफ द अबव. तो दोस्तों जो आपका ट्यूबरकुलोसिस होता है ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया की वजह से होता है। और दोस्तों इस बैक्टीरिया का जो शेप होता है वो आपका रॉड शेप बैक्टीरिया ये होता है। तो इसमें आपका बी वाला ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। इसमें पूछा है हेपेटाइटिस इज. जी हाँ दोस्तों, हेपेटाइटिस कौन सी बीमारी है? तो इसमें दिया है लीवर डिजीज है कि ब्लड डिजीज है कि पैनक्रियाटिक डिजीज है कि स्किन डिजीज है। तो दोस्तों जो आपका हेपेटाइटिस होता है ये आपका लीवर से रिलेटेड होता है और तो इसका मतलब हमारा ए वाला जो ऑप्शन है ये हमारा ऑप्शन सही है कि जो आपका हेपेटाइटिस है ये एक लीवर डिजीज है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो जो हमारा अगला सवाल है वो पूछा है the antidote of morphine poisoning is. जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत बार पूछा जाता है। तो दोस्तों अगर किसी पेशेंट को, अगर किसी पेशेंट को मॉर्फिन पॉइजनिंग हो जाता है तो उसे कौन सी इसमें से ड्रग्स देनी चाहिए? तो इसमें, इसमें जो ऑप्शन दिया है वो दिया है, इसमें जो ऑप्शन दिया है वो दिया है naloxone, potassium permanganate, N acetyl cysteine और नॉन ऑफ द अबव. जो दोस्तों इसका सही आंसर है वो आंसर है नेलेक्सोन, यानी कि मॉर्फिन पॉइजनिंग में हमें एंटीडोट के रूप में नेलेक्सोन देना चाहिए। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। जो हमारा अगला सवाल है the antidote of paracetamol, the antidote of paracetamol poisoning. तो दोस्तों इस क्वेश्चन को ये ऐसे भी पूछ सकता है the antidote of acetaminophen. Acetaminophen दोस्तों, एसिटामिनोफेन जो दोस्तों ये आपका पैरासीटामोल होता है इसका दूसरा नेम क्या है? इसका दूसरा नेम है एसिटामिनोफेन। तो दोस्तों यहाँ पर यह भी पूछ सकता है the antidote of acetaminophen poisoning. तो दोस्तों इसका जो एग्जाम, दोस्तों इसका जो आंसर है वो है एन एसिटाइल सिस्टीन, यानी कि अगर पैरासीटामोल की पॉइजनिंग हो जाती है तो उसमें हमको एन एसिटाइल सिस्टीन देना है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन हमारा है, जो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो हमारा है इसमें पूछा था causative agent of peptic ulcer. जी हाँ दोस्तों, आपका पेप्टिक अल्सर का जो पॉजिटिव एजेंट है वो, वो क्या है, यानी कि पेप्टिक अल्सर किससे होता है? तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला दिया हुआ है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, दूसरा दिया है एम ट्यूबरकुलोसिस, तीसरा दिया है प्रोटोजोआ और चौथा दिया है साल्मोनेला टाइफी। तो दोस्तों जो इसमें आपका सही आंसर है वो है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, आपका ए वाला जो ऑप्शन है ये आपका सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों अगला सवाल दिया है H I V is a, यानी कि एच आई वी कौन सी बीमारी है? तो दोस्तों जिसको एच आई वी का फुल फॉर्म होगा, फुल फॉर्म पता होगा वो इसको कर ले जाएगा। तो इसका फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, यानी कि ये एक वायरल डिजीज है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ और माइकोप्लाज्मा। तो इसका मतलब हमारा वायरस वाला जो ऑप्शन है बी वाला, ये हमारा सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। <clears throat> तो दोस्तों इसमें अगला सवाल पूछा है the normal value of haemoglobin in male is. जी हाँ दोस्तों, इसमें आपका नॉर्मल वैल्यू पूछा है। <clears throat> इसमें दोस्तों आपका नॉर्मल वैल्यू पूछा है हीमोग्लोबिन का मेल के अंदर कितना होता है। तो दोस्तों ये आपका होता है तेरह से अट्ठारह ग्राम पर डेसीलीटर। तो आपका ए वाला ऑप्शन जो है ये आपका सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। दोस्तों जो जो अगला सवाल है वो पूछा है normal value of bleeding time. जी हाँ दोस्तों, इसमें ब्लीडिंग टाइम का नॉर्मल वैल्यू पूछा है। तो दोस्तों ये आपका दो से पाँच मिनट होता है, यानी कि ए वाला जो ऑप्शन है हमारा है ये ऑप्शन हमारा सही है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट हमारे सामने आ चुका है। Which of the hypoglycaemic drug. जी हाँ दोस्तों, which of the hypoglycaemic agent दोस्तों क्या होते हैं, जो ड्रग्स या फिर मेडिसिन, जो ड्रग्स या फिर मेडिसिन शुगर को शुगर को कम करने के लिए दी जाती है या फिर शुगर पेशेंट को दी जाती है, उनको हम हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट कहते हैं। दोस्तों आपने इंसुलिन का नाम सुना होगा, ये भी एक हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट है। तो दोस्तों इसमें चार ड्रग के नाम दिए हुए हैं, जैसे पहला दिया है टोलबुटामाइड, प्रोप्रानोलोल, फ्रोसीमाइड और ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जो आपका टोलबुटामाइड होता है ये आपका हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट होता है, तो इसका मतलब ए वाला ऑप्शन सही है। बाकी दोस्तों इसमें आपका प्रोप्रानोलोल दिया है, दोस्तों ये ये आपका बीपी वाली ड्रग होती है। इसके अलावा दोस्तों इसमें फ्रोसीमाइड दिया हुआ है, ये आपका ये आपका एंटी डायूरेटिक ड्रग होती है और ऑल ऑफ the above तो दोस्तों हो नहीं सकता। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन दिया है, which of the following is factor of A D R. जी हाँ दोस्तों, इसमें ए डी आर का मतलब होता है एडवर्स ड्रग रिएक्शन। तो आप इस बात को याद रखेंगे क्योंकि ए डी आर का भी फुल फॉर्म पूछ सकता है कि ए डी आर का फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों ए डी आर का फुल फॉर्म होता है एडवर्स ड्रग रिएक्शन और इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एज, इसके अलावा दोस्तों जेनेटिक फैक्टर और ड्रग ड्रग इंटरेक्शन। तो दोस्तों इसमें तीनों ऑप्शन जो हमारे हैं वो सही हैं, इसका मतलब ऑल ऑफ the above हमारा ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तो दोस्तों इसमें पूछा गया the bioavailability of intravenous drug administration. जी हाँ दोस्तों, अगर आप कोई अगर आप किसी मेडिसिन का आईवी देते हैं तो दोस्तों उसकी बायो अवेलेबिलिटी कितनी होगी, इसमें ये पूछा है। तो दोस्तों अगर आप आईवी रूट से किसी भी मेडिसिन को पेशेंट को देते हैं तो उसकी बायोअवेलेबिलिटी हंड्रेड परसेंट होती है। इसका मतलब ए वाला जो हमारा ऑप्शन है ये सही है। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी, मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों आप लोग अच्छे से एग्जाम की तैयारी करें, बाकी आपको इसी तरह की डेली वीडियो मिलती रहेगी मेरे चैनल पर। तो दोस्तों जय हिंद, भारत माता की जय।